Hello everyone, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब हेल्दी एंड हैप्पी हैं। मैं हूं करीना, आप सबकी फेवरेट ईवीएस एडुकेटर। आ गई हूं वापस एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो के साथ। तो स्टूडेंट्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देती हूं कि Magnet Brains यानी कि आपका फेवरेट चैनल आपको मिल जाएगी वहाँ पर क्लास किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सारी की सारी वीडियोस। ठीक है, इंग्लिश मीडियम चैनल पर आपको cbse बोर्ड के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। इसके साथ साथ हमारा हिंदी मीडियम चैनल भी है भाई, जहाँ पर आपको मिल जाती है क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की सारी की सारी वीडियोस, जहाँ पर अदर स्टेट बोर्ड की वीडियोस भी मिल जाएंगी, जैसे UP board, Bihar board, Delhi board, MP board and Rajasthan board. तो स्टूडेंट्स, आपको क्या करना है, आपके अगर ब्रदर सिस्टर फ्रेंड्स या फिर रिलेटिव्स जो कि हिंदी मीडियम से स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, उनको ये चीज़ बता दीजिए, शेयर करिए ताकि वो हिंदी मीडियम चैनल पर जुड़ जाए, ठीक है, ताकि उनको भी एजुकेशन का पूरा प्रॉफिट मिलता रहे। ठीक है, आप भी खुश एंड आपके सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स भी खुश। ऑलराइट, फुली ऑर्गेनाइज कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, जैसे कि students Vedic maths and spoken English, जहाँ पर आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाए जाते हैं एंड साथ में जो एग्जाम टाइम में क्रैश कोर्स है वो भी आपको पूरा अवेलेबल करवाया जाता है। ठीक है, and e notes and e books का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है भाई, उससे चेक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो से and that means chapter seventeen, keeping oneself clean, safe and healthy, जो कि हम शुरुआत कर ही चुके हैं। ठीक है, पार्ट वन में मैंने आप सबको गुड हैबिट्स, हेल्दी हैबिट्स के बारे में बताया है, कैसे अपने आप को हाइजीनिक रखें, ठीक है, हाइजीन क्यों इंपॉर्टेंट है, हमारी पर्सनल क्लीनलीनेस के बारे में बताया है कि कैसे हम अपने बॉडी पार्ट्स की भी, अ, साफ सफाई हमेशा रखें, हमेशा क्लीन रहें भाई, हमारी बॉडी क्लीन रहे ताकि हम हमेशा हेल्दी, फिट एंड फाइन रहें, राइट। अपनी सराउंडिंग्स को कैसे क्लीन रखना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर गिवन है भाई। अगर अभी तक आपने वॉच नहीं की है, जाकर सबसे पहले वो वॉच कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, ठीक है। एंड आज हम पार्ट टू में डेली रूटीन डिस्कस करने वाले हैं कि एक आइडियल रूटीन यानी कि एक हेल्दी रूटीन क्या होता है, ठीक है, हेल्दी रूटीन क्यों ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि हमने अच्छी आदतें तो सीख ली है ना, वो सारी आदतें मैंने आप सबको सिखा दी है। अब वो आदतों को कैसे अपना रूटीन बनाना है, ठीक है, <clears throat> मतलब कि हमारा रोज़मर्रा का बिहेवियर जो हम रोज़ फॉलो करते हैं, रेगुलरली हमसे जो चीज़ें फॉलो होती है, ठीक है, टाइम के साथ, मतलब कि सुबह ये किया, फिर दिन में ये किया, फिर शाम में ये किया, सो ये सारी अच्छी आदतों को हमें अपना रूटीन बनाना है, ठीक है। डेली रूटीन के बारे में मैं आपको सिखाने वाली हूँ, कैसे हमारा पोस्चर बॉडी का सही रहे, ठीक है। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरू करते हैं, ठीक है। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है ना। तो चलिए, some activities That we do every day is called our daily routine. मतलब कि कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं हमारे रोज़, लाइक हमारे डे में, है ना, हमारे रोज़ हम जो चीज़ें करते हैं, राइट। सो ऐसी कौन सी एक्टिविटीज़ होती है स्टूडेंट्स, जैसे कि आप रोज़ नहाते हैं, है ना, नहाते हैं ना आप सब लोग रोज़, ठीक है। सो रोज़ नहाना, रोज़ स्कूल जाना, रोज़ खाना, ठीक है, ये सारी एक्टिविटीज़ जो हम करते हैं एक के बाद एक, ठीक है, ये चीज़ें जो रेगुलरली फॉलो होती है इसे ही हम डेली रूटीन बोलते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। Some activities that we do every day जो रोज़ करते हैं is called a daily routine. इसी को ही हम डेली रूटीन बोलते हैं, ठीक है। जो आदतें हमसे रोज़ फॉलो होती जाती है, होती जाती है, ऐसे ही टाइम के साथ साथ तो हम उसे अपना डेली रूटीन बोलते हैं, ठीक है। अब एक स्टूडेंट का डेली रूटीन अच्छा भी हो सकता है, गुड भी हो सकता है, बैड भी हो सकता है, ठीक है। बैड वालों की बात मैं पहले बता देती हूँ, क्योंकि अभी हम अच्छी जो डेली रूटीन के बारे में बात करने वाले हैं, तो बैड बता देती हूँ कि बैड क्या होता है, ठीक है। सो बैड डेली रूटीन कुछ ऐसा होता है कि भाई रात में लेट सोना, मोबाइल चला के, है ना, फिर उसके बाद लेट उठना, फिर सुबह सुबह रोज़ मम्मी की डांट खाना, रश करना, स्कूल में जाके फिर ऐसे लेज़ी बन के बैठ जाना, बिल्कुल एक्टिव नहीं रहना, ठीक है, पढ़ाई फिर अच्छे से नहीं होना, फिर उसके बाद जो है घर आके फिर से मोबाइल चलाना, ये ही होता है पूरा बैड रूटीन, ठीक है। बैड डेली रूटीन इसे ही हम बोलते हैं, ठीक है। एंड अगर आपको एक अच्छा डेली रूटीन बनाना है, गुड, ठीक है, हेल्दी, सो उसके लिए मैंने आपको हेल्दी हैबिट्स पहले ही बता दी है पार्ट वन में। सो आज चलिए हम पूरा डेली रूटीन अपना फिक्स कर लेते हैं, ठीक है। साथ में आप भी अपनी लाइक माइंड को सेट कर लीजिए, फोकस करिए यहाँ पे, ठीक है। अगर आप चाहते हैं भाई अपनी नोटबुक साथ में लेकर बैठना तो बैठिए एंड अपने टाइम को अच्छे से नोट करते चलिए कि अब आप कल से कैसे उठेंगे, क्या-क्या चीज़ें फॉलो करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम समझते हैं। Greeting elders in the morning. अब सुबह जब हम जल्दी उठते हैं सबसे पहले हमें अपने बड़ों को ग्रीट करना है। भाई ग्रीट करना मतलब हमें उनसे नमस्ते करना है। आप जो भी बोलते हैं भाई गुड मॉर्निंग, है ना, या फिर आप जो भी घर में बोलते हैं वो वर्ड्स लाइक आपको ग्रीट करना है अपने एल्डर्स को, उनसे आशीर्वाद लेना है, ठीक है। बहुत अपनी मॉर्निंग अच्छी बनानी है, सो आपको उनके साथ कुछ टाइम स्पेंड करना चाहिए मॉर्निंग में, ठीक है, ताकि वो भी आपको ब्लेसिंग्स दें, है ना, आपसे अच्छी बातें करें, आपको कुछ अच्छी बातें सिखाएं, राइट। सो आपको ग्रीट करना है अपने एल्डर्स को। Then going to the toilet in the morning, फिर उसके बाद आपको मॉर्निंग में वॉशरूम जाना है, ठीक है। Hands should be cleaned with soap and water after using the washroom, ठीक है। सो हमेशा आपको रोज मॉर्निंग में वॉशरूम जाना ही चाहिए, ठीक है। सो ग्रीट करने के बाद आप सीधा आप जाएंगे वॉशरूम, ठीक है। फिर उसके बाद आपको यूज़ करने के बाद वॉशरूम को हमेशा फ्लश करना है एंड then अपने हैंड्स को क्लीन करना है सोप एंड वाटर की मदद से, राइट। ये हेल्दी हैबिट्स हम वहाँ सीख चुके हैं ऑलरेडी, लेकिन आज हम अपना डेली रूटीन पूरा फिक्स करने वाले हैं कि कैसे अब हम आने वाले टाइम यानी कि कल से कैसे अब हम उठेंगे, ठीक है। सो ये रहा वो हमारा डेली रूटीन, राइट। सो अगर आप अभी तक ये सारी चीज़ें फॉलो नहीं करते थे तो आज से आप अपने माइंड में ये सारी चीज़ें फिक्स कर लीजिए। एक ऐसा ही हेल्दी रूटीन होना चाहिए, ठीक है। सो टॉयलेट यूज़ करने के बाद उसको फ्लैश करना है, अपने हैंड्स को हमेशा क्लीन करना है सोप एंड वाटर से, राइट। चलिए नेक्स्ट, ब्रशिंग टीथ। उसके बाद आपको अपने टीथ को ब्रश करना है, ठीक है, एवरी मॉर्निंग एंड नाइट। मतलब कि मैंने आपको क्या बताया था पार्ट वन में कि आपको अपने टीथ को लाइक एक दिन में आपको दो बार तो ब्रश करना ही चाहिए, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, उस पार्ट में मैंने आपको बताया था कि भाई अगर आपसे अभी जैसे कुछ स्टूडेंट्स होते हैं कि भूल जाते हैं, राइट, तो धीरे धीरे उसे हैबिट बनाइए, ठीक है। अपने माउथ को हमेशा कुछ भी खाना खाने के बाद वॉश करना चाहिए, ठीक है। कुछ भी हमने खाया तो अपने मुंह को हमेशा वॉश करना है पानी से, ताकि कोई भी जर्म्स हमारे माउथ में एंटर ना करे, ठीक है। ये चीज़ तो मैं आप सबको बता ही चुकी हूँ कि हमेशा माउथ को रिंस करें वाटर से, राइट। लेकिन अब हैबिट बना लो कि भाई एक दिन में हमेशा दो बार ब्रश करेंगे। कौन कौन करने वाला है भाई, अटेंडेंस लगा दो कमेंट सेक्शन में, ठीक है। Brushing teeth every morning and night, मतलब हर रोज सुबह तो आप करेंगे ही, ठीक है, वॉशरूम के बाद, एंड रात में भी खाना खाने के बाद। Doing exercise to keep fit and fine. भाई आप थोड़ा जल्दी उठेंगे तो आपके पास कुछ टाइम भी बचेगा। अब उस टाइम में आपको क्या करना है भाई, आपके अगर ग्रैंड पेरेंट्स हैं, ग्रैंड मदर या ग्रैंड फादर के साथ आपको एक्सरसाइज करनी है, या फिर आपको अपने पेरेंट्स के साथ एक्सरसाइज करनी चाहिए। अगर आपकी बड़ी बहन या फिर बड़ा भाई है, कोई भी लाइक आपके सिबलिंग्स है, आप उनको भी साथ में लेकर एक्सरसाइज करवा सकते हैं, खुद भी कर सकते हैं, है ना। सो, कितना अच्छा लगेगा मॉर्निंग में आप सबके साथ टाइम स्पेंड करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे या योगा करेंगे, है ना। सो, हमें हमेशा बड़ों के साथ ही एक्सरसाइज करनी है, ठीक है, ताकि एक्सरसाइज करते टाइम आपको भी कोई चोट ना लगे, ठीक है। हमेशा गाइडेंस में आपको रहना है। Doing exercise to keep keep fit fit and fine, ताकि आप हमेशा फिट रहें एंड फाइन रहें, ठीक है। एक्सरसाइज करना शुरू कर दीजिए भाई रोज, ठीक है। इससे आपका जो है डाइजेस्टिव सिस्टम भी हमेशा अच्छे से वर्क करता है, ठीक है, आपकी बॉडी फिट रहती है, ठीक है। जब भी आप कुछ खाना खाते हैं अच्छे से डाइजेस्ट होता है अगर आप एक्सरसाइज करते हैं टाइमली, राइट ना स्टूडेंट्स। चलिए, taking bath in the morning properly. आप एक्सरसाइज कर लिए, अब एक्सरसाइज करने के बाद क्या करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होगी, है ना। एक्सरसाइज करेंगे तो आपको पसीना आएगा, है ना, आपकी बॉडी हीटअप हो जाती है तो स्वेट होता है, बॉडी में स्वेटिंग होती है, राइट। सो स्टूडेंट्स उसके बाद आपको नहाना है, taking bath in the morning properly, ठीक है। और नहाना कैसे है, ऐसे ही नहीं कि भाई आप गए वॉशरूम एंड लाइक बाथरूम गए एंड पानी डालकर आप बाहर आ गए, ऐसा नहीं करना है। अच्छे से हर एक बॉडी पार्ट को क्लीन रखना है, ठीक है, अच्छे से नहाना है, ठीक है।
प्रॉपरली एकदम। Wearing a clean school uniform. अब स्टूडेंट्स, अब जो यूनिफॉर्म है, राइट, अब आपने नहा लिया है तो क्या आप स्कूल जाने से पहले आप यूनिफॉर्म को क्लीन करेंगे? नहीं ना। सो स्टूडेंट्स, आपको ये सारी तैयारी पहले ही करके रखनी है, ठीक है ना। लाइक, uh, पिछले दिन ही आपको अपनी यूनिफॉर्म को अच्छे से नीट एंड क्लीन तरीके से रखना है। आयरन करके मैंने बताया कि हमेशा ड्रेस जो वेयर करते हैं वो आयरन होनी चाहिए, इससे हम बहुत ज़्यादा स्मार्ट लगते हैं, ठीक है। एंड हमारी पर्सनालिटी भी लाइक बहुत अच्छी लगती है। हमसे टीचर्स भी बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि भाई ये बहुत नीट एंड क्लीन बच्चा है या नीट एंड क्लीन बच्ची है, हमेशा Clean एंड टाइडी रहती है क्लास में, है ना। तो students, wearing a clean school uniform, uniform को हमेशा आपको वॉश करने के बाद क्लीन करने, लाइक क्लीन यूनिफॉर्म ही पहननी है, ठीक है, आयरन की हुई। ऑलराइट, चलिए अब आप यहाँ देखिए, ये कुछ स्टूडेंट्स हैं, है ना। ये देखिए, ये स्टूडेंट सबसे पहले अच्छे से नहा रहा है, हर एक बॉडी पार्ट को क्लीन कर रहा है अच्छे से, राइट, एंड हैप्पी, एकदम फ्रेश फील होता है। उसके बाद जब हम यूनिफॉर्म वेयर करते हैं, एकदम रिंकल फ्री, कोई भी लाइक यूनिफॉर्म में जब रिंकल्स नहीं होते, हमारी यूनिफॉर्म कितनी नीट एंड क्लीन लगती है एंड कितने स्मार्ट दिखते हैं, राइट। देख रहे हैं आप सब, है ना। सो, ऐसे ही स्मार्ट दिखना है। सो स्टूडेंट्स, आपको ये चीज़ मेक श्योर करनी है कि आप हमेशा अच्छे से नहाएं, फ्रेश फील करें, ठीक है। एंड इसके बाद क्लीन एंड यूनिफॉर्म जो है वो आयरन यूनिफॉर्म वेयर करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद आपने जैसे ही नहा लिया, आप क्या करेंगे, combing and oiling the oil, ठीक है। हेयर मतलब कि जब आप नहाते टाइम अपने हेयर को वॉश करेंगे अच्छे से, ठीक है, हेयर आपके ड्राई हो जाएं अच्छे से, ठीक है। उसके बाद अपने बालों को कॉम करना है, हेयर को कॉम करना है, आप ऑयलिंग करेंगे, ठीक है, हेयर में ऑयल डालेंगे ताकि आपके हेयर ड्राई ना हो बिल्कुल भी, अच्छे नीट एंड क्लीन दिखे, स्मार्ट रहें आप, ठीक है। So always comb and oil up your hair, ठीक है। सो अपने बालों को हमेशा कॉम करना है टाइमली, ठीक है, एंड ऑयल डालना है ताकि आपके बाल ड्राई ना हो। ऑलराइट, चलिए अब नेक्स्ट, जैसे ही हम अब तैयार हो गए, अब हम लग रहे हैं स्मार्ट, अब हम बैठेंगे डाइनिंग टेबल पर, ठीक है, ताकि हम अपना ब्रेकफास्ट, जो ब्रेकफास्ट है वो कर सकें, ठीक है। तो taking breakfast at the proper time. So अब नहाने के बाद तैयार हो गए हैं अब आप, तो आप क्या करेंगे, अपना ब्रेकफास्ट करेंगे, ठीक है। ब्रेकफास्ट में ये मत सोचना कि भाई हम नूडल्स खा लें या फिर आ, कुछ भी ऐसे स्नैक्स खा लें, राइट, जो आपके लिए बिल्कुल भी हेल्दी ना हो। आपका मॉर्निंग का टाइम हमेशा जो है वो अच्छे से यूटिलाइज होना चाहिए, है ना। सो, आपको कुछ भी अनहेल्दी चीज़ नहीं खानी है, हमेशा हेल्दी चीज़ ही बाइट करनी है, ठीक है। सो, कोई भी हेल्दी चीज़ आप ले रहे हैं, जैसे कि आप क्या खा सकते हैं, फ्रूट्स या फिर मिल्क, मिल्क पी सकते हैं आप मॉर्निंग में, राइट। सो आपका जो ब्रेकफास्ट है वो हमेशा हेल्दी ही होना चाहिए, ऑलराइट। उसको टाइमली फिनिश करना है, रोज़ ऐसे ही टाइम को आप मैच करना है, ठीक है, कि भाई आज हमने ब्रेकफास्ट इतने टाइम पे किया है तो कल भी हमें इतने टाइम पे फिनिश करना है, राइट। सो यही एक हेल्दी रूटीन होता है भाई, जब आप सारी एक्टिविटीज़ को टाइम के साथ करते, ठीक है, आपका टाइम जो है वो अच्छे से यूटिलाइज होना चाहिए, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है कि भाई आप मोबाइल लेकर बैठ गए हैं, बहुत धीरे धीरे सारी चीज़ें, सारी एक्टिविटीज़ को फिनिश कर रहे हैं, राइट। ऐसे क्या होगा स्टूडेंट्स, आपका टाइम कब ख़त्म हो जाएगा, कुछ भी यूटिलाइज नहीं हो पाएगा, है ना। तो टाइम को हमेशा अच्छे से यूज़ करना है एंड क्या करना है आपको, टाइम का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि भाई आज इतने बजे ब्रेकफास्ट किया तो कल भी इतने बजे ही हमें करना है, ठीक है। सो ब्रेकफास्ट में आप जंक फूड नहीं खाएंगे, हेल्दी ब्रेकफास्ट ही फिनिश करेंगे, जैसे कि फ्रूट्स, है ना, या तो फिर मिल्क ले सकते हैं, alright. So going to school at right time. अब जब आपका ब्रेकफास्ट फिनिश हो गया है तो आप जो है आपका टाइम बचा है, अब आप जा सकते हैं स्कूल, है ना, आप स्कूल पे, स्कूल में टाइम पे पहुंच सकते हैं, ठीक है। सो एकदम राइट टाइम पे ही आपको स्कूल में जाना है, बिल्कुल भी लेट नहीं होना है, ठीक है, बिल्कुल पंक्चुअल रहना है। यही अच्छी क्वालिटीज़ होती है गुड स्टूडेंट की, ठीक है, जो हमेशा टाइम पर रहते हैं, बिल्कुल भी लेट नहीं होते हैं, ठीक है, एंड पंक्चुअल रहना है भाई, रोज़ जाना है, टाइम से जाना है, ठीक है। And after coming back from school children should do the following. अब जब आप स्कूल में अपना टाइम बिताते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है ऑलरेडी कि भाई आ, कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट्स नहीं यूज़ करने हैं, है ना, अपने फ्रेंड्स को बिल्कुल चिढ़ाना नहीं है, परेशान नहीं करना है, अच्छे से पढ़ाई करना है स्कूल में जाके, बिल्कुल सारी बातें माननी है टीचर्स की, ठीक है, अच्छे से पढ़ाई करके फिर जब आप घर आएंगे वापस students, keeping things at a proper place. अब आप क्या करेंगे, अपना शू उतार, लाइक आप जब अपना शू वापस से निकालेंगे बाहर, ठीक है, तो शू को ऐसे ही उधर उधर फेंकना नहीं है कि भाई एक शू यहाँ एक शू वहाँ, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको अपने सारी चीज़ें प्रॉपर प्लेस पे रखनी है, मतलब कि शू जो है आपका सही प्लेस पे होगा, आपकी यूनिफॉर्म सही प्लेस पे रहेगी, है ना, बेल्ट हो गया या टाई, जो भी आपकी पोनीटेल्स में लाइक जो भी रबर बैंड है, ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही प्लेस पर होनी चाहिए, ठीक है। ये भी एक हेल्दी रूटीन की एक अच्छी आदत है, यानी कि गुड हैबिट है, ठीक है। Then washing hands and face. फिर जब हम, जो हम क्लोथ्स वेयर करते हैं, फिर जब हम अपने क्लोथ्स को चेंज करेंगे, ठीक है, अपने घर के कपड़ों में आएंगे वापस की जो कंफर्टेबल क्लोथ्स होते हैं, कॉटन क्लोथ्स, वो वेयर करेंगे, राइट। देन उसके बाद हमें क्या करना है, अपने हैंड्स एंड फेस को वॉश कर लेना है अच्छे से, ठीक है।
हैंड्स एंड जो फेस है उसको वॉश करेंगे। Then changing uniform and then taking lunch ठीक है यूनिफॉर्म चेंज करेंगे एंड उसके बाद आप लंच फिनिश करेंगे अपना। ऑलराइट लंच में भी आपको बिल्कुल हेल्दी जो लंच है वो खाना है, एकदम बैलेंस्ड डाइट लेनी है, ठीक है। आगे अभी मैं आगे और बताने वाली हूँ कि भाई बैलेंस्ड डाइट क्या होती है। नेक्स्ट डूइंग होमवर्क, उसके बाद जब आप लंच फिनिश करते हैं तो आप अपना होमवर्क फिनिश कर सकते हैं, राइट right, जो भी आपको स्कूल से होमवर्क मिलता है वो आप फिनिश करेंगे। Then playing with friends in the evening, फिर शाम में आप लाइक like, थोड़ी देर रेस्ट कर सकते हैं, बीच में आपके पास जो भी टाइम बच जाता है आप रेस्ट कर सकते हैं। आफ्टरनून में आप धूप में खेलेंगे तो आप बीमार पड़ सकते हैं, राइट। तो जो टाइम आपके पास बच जाता है आप रेस्ट करें एंड रेस्ट करने के बाद फ्रेंड्स के साथ इवनिंग में प्ले करना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही घर में आपको वीडियो गेम्स नहीं खेलनी चाहिए, इससे आईज प्रॉब्लम कर सकती है, ठीक है। आईज जो है हमारी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, हमेशा मोबाइल में आप गेम्स खेलेंगे तो कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं होगी, है ना। सो, हमेशा मोबाइल से दूर रहना है, आईज ख़राब नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सो फ्रेंड्स के साथ आप प्ले करें इवनिंग में, कहीं गार्डन जाइए वॉक पर या प्ले ग्राउंड में प्ले करिए, right. Taking dinner and sleeping at a fix time. फिर उसके बाद जो भी आपका टाइम बचता है उसमें आप अपनी हॉबीज़ लाइक आपकी जो भी हॉबीज़ है, ड्राइंग करना आपको पसंद है या आपको सिंगिंग करना पसंद है, राइट, ये सारी चीज़ें आप फॉलो कर सकते हैं। एंड कुछ देर फिर बचती है तो क्या आप अपनी मदर की हेल्प कर सकते हैं, है ना, मदर के साथ मार्केट जा सकते हैं, राइट। फिर आप अपना डिनर फिनिश करिए टाइम पर, है ना। रात में सबके साथ बैठकर खाइए अच्छे से, बिल्कुल भी खाना वेस्ट नहीं होना चाहिए, प्लेट पर बचना नहीं चाहिए, है ना। जितना आपको भूख लगी जितनी उतना ही आपको खाना अपनी प्लेट में लेना है, ठीक है, ताकि बिल्कुल भी वेस्टेज ना हो। एंड वो जो खाना बच जाता है फिर वो किसी और के काम भी आ सकता है, राइट। आप उसे डोनेट कर सकते हैं या फीड कर सकते हैं पुअर जो पीपल होते हैं, है ना, या फिर एनिमल्स को, जो भी स्ट्रे एनिमल्स होते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद आपको अच्छे से टाइम पर, जो आपका फिक्स्ड टाइम है, जल्दी आपको सो जाना है, ठीक है। नौ दस आप जैसे भी सोते हैं, नौ या नौ बजे या दस बजे आपको उस फिक्स्ड टाइम पे सो जाना है, ठीक है। ऐसे नहीं स्टूडेंट्स कि आपने खाना खाया और आप सोने चले गए, ऐसा नहीं करना है। आपको कुछ टाइम का ब्रेक लेना है कि भाई आपने जैसे ही डिनर फिश फिनिश किया है, अब वो डिनर फिनिश करने के बाद आपको अपने माउथ को वॉश करना है, ठीक है। एंड या तो फिर आप ब्रश करें अच्छे से, अपने टीथ को ब्रश करें ताकि जर्म्स ना चले जाएं, ठीक है, जर्म्स बिल्कुल भी एंटर ना हो। नेक्स्ट जो है स्टूडेंट्स, जैसे ही आप अपने माउथ में, माउथ को वॉश करते हैं वाटर से या फिर ब्रश करते हैं, ब्रश करने के बाद आप थोड़ी देर वॉक करिए ताकि जो आपने खाना खाया है वो डाइजेस्ट हो जाए। And students one main important thing, मतलब कि एक इंपॉर्टेंट बात आप सबको बता देती हूँ कि बिल्कुल भी खाना खाने के बाद आपको पानी तुरंत नहीं पीना चाहिए, ठीक है। जो आपका डाइजेशन होता है वो बहुत ज़्यादा स्लो डाउन हो जाता है, ठीक है। सो जैसे ही आपका डिनर फिनिश होता है आपको तुरंत पानी नहीं पीना है, ठीक है। जो हमारे, जो हमारा फूड है फिर वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होगा, डाइजेशन बहुत ज़्यादा स्लो डाउन हो जाता है, फिर आपको मॉर्निंग में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। आप बिल्कुल भी फ्रेश फील नहीं करेंगे फिर मॉर्निंग में, है ना। सो, ऐसे ही आपको थोड़ी देर का लाइक पॉज लेना है, ब्रेक लेना है, अच्छे से वॉक करनी है, फिर कुछ टाइम बाद आप पानी पी सकते हैं, राइट। लाइक जैसे ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स आप ब्रेक लीजिए, है ना, या फिर आप ज़्यादा टाइम रुकेंगे सो ये आपकी बॉडी के लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। आपकी बॉडी भी हमेशा हेल्दी रहेगी, अच्छे से वर्क करेगी, आपका डाइजेशन अच्छे से स्मूथ स्मूथली आपका डाइजेशन होगा, है ना, खाना अच्छे से डाइजेस्ट होगा, तो फिर मॉर्निंग में भी आप बहुत ज़्यादा फ्रेश फील करेंगे, राइट। सो फिर उसके बाद आपको फिक्स टाइम पे सोना है रात में, है ना, मोबाइल नहीं चलाना है, अच्छे से सो जाना है, मोबाइल से दूर ही रहना है, ठीक है। सोते टाइम हमें मोबाइल बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना चाहिए रात में। आ, सोने से पहले आपका जो मोबाइल है वो ऑफ हो जाना चाहिए एक दो घंटे पहले ही, ठीक है, नहीं तो आपको रात में बुरे सपने आ सकते हैं, आपको सोने में प्रॉब्लम हो सकती है। ऑलराइट, आपकी आईज़ भी बहुत ज़्यादा डैमेज होती है, यानी कि आपकी आईज़ में प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप रात में मोबाइल चलाएंगे अंधेरे में, है ना। सो आप स्टूडेंट्स अभी छोटे हैं, आपको बिल्कुल भी मोबाइल नहीं यूज़ करना है। आप खेलिए, आप अपनी बॉडी को फिट रखिए, आप गेम्स प्ले करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, भाई वॉक करिए, प्ले करिए, है ना, एंड हमेशा एकदम फिट एंड फाइन रहिए, ठीक है। चलिए अब और क्या चीज़ें हैं जिससे हमारी बॉडी हमेशा हेल्दी रहती है। ये तो रहा रूटीन जो हमने पूरा डिसाइड कर लिया, कर लिया ना आप सबने कि भाई कल से तो यही रूटीन फॉलो करना है, ठीक है। अब और बातें आप सबको बता देती हूँ जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, हेल्दी हैबिट्स। चलिए, taking enough rest is as necessary as work and exercise. So भाई आपको ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट करना है, ऐसा नहीं कि आप सारा दिन बस पढ़ रहे हैं, ठीक है। सुबह मॉर्निंग में पढ़ा आपने, फिर दिन में आके बस आप फिर से पढ़ने बैठ गए, फिर आप खेल रहे हैं, है ना, फिर वापस से आप रात तक खेल ही रहे हैं, तो इससे क्या होगा स्टूडेंट्स, आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा थक जाती है, बिल्कुल बॉडी को रेस्ट नहीं मिलता, अच्छे से वर्क नहीं करती, है ना। सो अगर आपकी बॉडी, आप चाहते हैं कि अच्छे से वर्क करे, एकदम आपकी बॉडी रिचार्ज हो जाए, तो आपकी बॉडी को रिचार्ज कैसे मिलेगा? अच्छे से रेस्ट करने के बाद, ठीक है। आप बिल्कुल फ्रेश फील करेंगे जब आप अच्छा रेस्ट देंगे बॉडी को, तो आपकी बॉडी भी फिट एंड फाइन वर्क करेगी, अच्छे से वर्क करेंगी, है ना। चलिए, सो उसके बाद क्या है, We should sleep for eight to ten hours daily. हमें रोज़ आठ से दस घंटे सोना है, ठीक है। आप जल्दी सो जाइए ताकि आपकी बॉडी को ज़्यादा से ज़्यादा स्लीप मिल जाए। एक अच्छी स्लीप के लिए आपको मोबाइल से दूर रहना होगा स्टूडेंट्स, ठीक है। सो आठ से दस घंटे आपको रोज़ सोना होगा। A good sleep gives rest to our body, ठीक है। सो अगर हम अच्छी स्लीप लेते हैं यानी कि अच्छी नींद लेते हैं तो हमारी बॉडी भी बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती है, बहुत ज़्यादा फ्रेश फील करते हैं, हम सारे काम अच्छे से करते हैं, पढ़ाई अच्छे पढ़ाई करने में मन लगता है, है ना, खेलते हैं फिर अच्छे से हमारी बॉडी रिचार्ज रहती है तो खेलने में भी मज़ा आता है, है ना। नहीं तो फिर अगर आप सोएंगे नहीं तो बहुत ज़्यादा थक जाएंगे, टायर्ड हो जाएंगे, है ना। सो, आपको अच्छे से अच्छा फील करना है, रिचार्ज रहना है, एक्टिव रहना है, फ्रेश फील करना है तो रेस्ट करना है, ठीक है। एट टू टेन आवर्स की स्लीप आपको लेनी ही लेनी है। ऑलराइट, नेक्स्ट हम देखते हैं पोस्चर। सो, एक गुड पोस्चर मेंटेन करना ज़रूरी है। पोस्चर क्या होता है चलो समझा देती हूँ। That posture is the position in which we hold our body when we stand, sit और वॉक। पोस्चर एक पोजीशन है, मतलब हमारी बॉडी की पोजीशन, मतलब कि अगर मैं अभी खड़ी हूँ, है ना, सो बिल्कुल स्ट्रेट खड़ी हूँ, राइट। आप मेरी बैकबोन देख सकते हैं कि जो बोन है बिल्कुल स्ट्रेट है, राइट। अगर मैं ऐसे खड़ी रहूँगी सो मेरी बोन्स जो है वो भी अच्छे से वर्क नहीं करेंगी, है ना। सो हमें हमेशा अच्छे से बैठना चाहिए, बिल्कुल सीधे, है ना। हमारी बोन जो है पीछे की स्पाइनल कॉर्ड हमेशा स्ट्रेट होनी चाहिए, ठीक है। Backbone should remain always straight. हमेशा अगर हम खड़े हैं सो ऐसे नहीं खड़े होना है, बिल्कुल सीधे खड़े होना है, ठीक है। जब आप चल रहे हैं तो चलते टाइम भी आपको ऐसे लेजी ऐसे नहीं बिल्कुल वॉक करना है, आपको अच्छे से वॉक करना है, ठीक है, एकदम स्ट्रेट, ठीक है, ताकि भाई सामने वाले को भी लगे कि आप बहुत एक स्मार्ट बच्चे हैं, एकदम कॉन्फिडेंट है, है ना। जब हम अच्छे से वॉक करते हैं सो हमारी जो पर्सनालिटी है वो सामने वाले को दिखती है, right students. So we should sit with our back straight. हमें हमेशा बैठना है तो बिल्कुल बैक स्ट्रेट के साथ बैठना है, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो बच्चा बैठा है ये कितना डल लग रहा है, है ना, ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं है, राइट। एंड ये जो स्टूडेंट बैठा है ये बिल्कुल स्ट्रेट बैठा है, सो हमें ऐसे ही बैठना है, है ना। We should hold our head high. हमेशा हमारा हेड जो है वो हाई होना चाहिए, है ना। हम ऐसा ऐसा फील होना चाहिए भाई सामने वाले को कि भाई एक कॉन्फिडेंट बच्चा है, एक स्मार्ट बच्चा है, ठीक है। सो, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसका भी हेड हाई है, एकदम सामने, ऐसे हमें हेड नीचे करके नहीं बैठना है। We should stand with our back straight and keep the chest out, ठीक है। सो, हमारी जो जब हम खड़े रहते हैं सो ये जो बैक है बिल्कुल स्ट्रेट रहना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल ऐसे बैक स्ट्रेट रहना है एंड जो चेस्ट है वो आपका आउट रहता है, ठीक है, राइट। अब ये देखिए, ये बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा क्या लिख रहा है ऐसे कि भाई बहुत ज़्यादा डरा हुआ है, बिल्कुल कॉन्फिडेंट नहीं है, राइट। अब ये देखिए, ये बच्चा बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रहा है, एकदम active and fresh, right. So ये बात का आपको हमेशा मेक श्योर करना है कि आप कोई भी काम कर रहे हैं हमेशा आपकी बैक स्ट्रेट रहनी चाहिए, इससे आपकी जो बोन्स है वो भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगी, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा स्मार्ट दिखते हैं एंड कॉन्फिडेंट भी दिखते हैं, राइट। सो हमें ऐसे हेड नीचे करके नहीं बैठना है, सामने देखना चाहिए बिल्कुल, chest out and back straight, alright. चलिए बिल्कुल सही। अब नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स, ईटिंग वेल, यानी कि हमें अच्छी अच्छी खाने की आदतें फॉलो करनी है, ठीक है। ईटिंग वेल, अच्छा खाना है, अच्छी खाने की आदतें कौन सी है, चलिए मैं बता देती हूँ। We should follow good eating habits, अच्छी खाने की आदतें टू staying healthy, ताकि हम हेल्दी रहें, है ना। अच्छा खाना खाएं, टाइम टू टाइम खाएं, right. So first is always eat healthy food, हमेशा हेल्दी फूड खाना है स्टूडेंट्स। I know कि आप सबको पिज़्ज़ा बर्गर पसंद है, है ना, वो सारी चीज़ें बहुत बाहर की होती हैं, है ना, रोड पे जो स्टॉल्स होते हैं वहाँ पर बनाई जाती है, है ना। सो उसमें बहुत सारे ऐसे चीज़ें डाली जाती है जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होती है, राइट। अगर आप खाना चाहते हैं तो आप अपनी मदर को बोल सकते हैं कि वो आपके लिए कुक कर दें, ठीक है। सो, जो मम्मा है वो भी भाई बहुत ज़्यादा अच्छा डिलीशियस फूड बनाती ही है हमारे लिए घर पर, तो आप अपने मदर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि भाई हफ्ते में एक दिन आप जो खाएं वो घर का बना हुआ खाएं, बाहर की चीज़ खाने से आप बीमार पड़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा जर्म्स होते हैं, इंसेक्ट्स भाई फ्लाई करते रहते हैं, है ना। रेस्टोरेंट्स में भी हम जाते हैं तो ऐसी कुछ चीज़ें डाली जाती है खाने में जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होती है। सो हेल्दी फूड खाइए, ऐसा मेक श्योर करिए ताकि आपकी बॉडी हेल्दी हो, अच्छा खाना बॉडी में जाएगा सो आपकी बॉडी भी अच्छे से वर्क करेगी, है ना। सो चलिए next is avoid eating junk food. Junk food मत खाना, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है ताकि बॉडी हाइड्रेटेड रहे, ठीक है। आपकी बॉडी को खाने से ज़्यादा ज़रूरी पानी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। सो पानी पीना है अच्छे से ताकि बॉडी, अ, हमेशा हाइड्रेटेड रहे, ठीक है। सो बॉडी में बिल्कुल भी पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। Alright, next is do not over eat, कभी भी, अ, भूख जितनी हो सिर्फ उतना ही खाना है, ठीक है, ज़्यादा खाना नहीं खाना है, इससे भी बहुत ज़्यादा हार्म हो सकता है, ठीक है। डाइजेशन में प्रॉब्लम होगी, फिर वो जो फूड है वो डाइजेस्ट नहीं होगा easily. Always eat fresh food, हमेशा फ्रेश फूड खाइए, ठीक है। जो बाहर का खाना हम खाते हैं वो रखा हुआ होता है, है ना, एंड उसके ऊपर जर्म्स होते हैं, वो अनकवर्ड होता है, ऐसे खुले में रहता है। सो फ्रेश फूड खाना है ताकि हम फ्रेश रहें, Eat at regular intervals and timely खाना है, जैसे कि लंच आप दिन में लीजिए टाइमली, बिल्कुल टाइम पर, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं भाई मम्मा भूख नहीं है, भाई जितनी भूख है आप उतना खाना फिनिश करिए, टाइमली खाइए, कोई भी मील मिस नहीं करनी चाहिए कि लंच नहीं खाया है ना, या फिर कभी डिनर नहीं फिनिश किया, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। लंच आपको दिन, दिन में खाना है, देन आप रात में डिनर खाइए, सुबह ब्रेकफास्ट करिए, या फिर आपको अगर कुछ बीच में भूख लगती है तो आप स्नैक्स ले सकते हैं इवनिंग में, है ना। एंड टाइम के साथ आपको पानी पीना है, लेकिन खाने के तुरंत बाद कभी पानी नहीं पीना चाहिए, ठीक है। मॉर्निंग में जब आप उठते हैं, मॉर्निंग में उठने के बाद आप पानी पीजिए, राइट। सो स्टूडेंट्स, ये सारी चीज़ें जो है ईटिंग हैबिट्स, ये बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्दी हैं, ठीक है। आप इससे बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, ठीक है, एंड हमेशा बीमारियों से दूर रहेंगे, राइट ना। चलिए चलो अब मैं आपको और गुड फूड हैबिट्स बता देती हूँ, ठीक है। चलिए, आप सबके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्टूडेंट्स, सो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आपको अच्छे से लाइक करना है वीडियो को एंड शेयर करो भाई वीडियो को, ऑलराइट। चलिए, गुड फूड हैबिट्स क्या होती है? Good food habits, we should eat a balanced diet. अब जो बैलेंस डाइट के बारे में आप सबको बताने वाली थी कि हमें हमेशा खाने खाते टाइम यानी कि लंच में या डिनर में हमेशा बैलेंस डाइट लेनी चाहिए, ठीक है। अब ये बैलेंस डाइट क्या होती है स्टूडेंट्स, मतलब कि एक ऐसी बैलेंस्ड मील, ठीक है, आपकी प्लेट में रोटी होनी चाहिए, चपाती, ठीक है, थोड़े से चावल होने चाहिए, राइस जितना आप खा पाए, दाल होनी चाहिए साथ में, है ना, एक सब्जी होनी चाहिए एंड सैलेड, ठीक है। सैलेड के साथ आप कुछ लाइक uh, जैसे कि कर्ड पीस, लाइक कर्ड ले सकते हैं साथ में, है ना, या बटर, जो ये आइटम्स होते हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं, वो भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। ये होती है पूरी बैलेंस डाइट। इस बैलेंस डाइट में आपको सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, यानी कि मिनरल्स भी मिलते हैं, विटामिन्स भी मिलते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि भाई चपाती भी है साथ में, आपके राइस भी है, सब्जी भी है, दाल भी है, तो प्रोटीन्स भी मिल जाएंगे आपको, विटामिन्स, मिनरल्स सारी। सो, ऐसा नहीं स्टूडेंट्स, आपको जो ग्रीन वेजिटेबल्स है उसे भी खाना है, ठीक है। ग्रीन वेजिटेबल्स तो आपको खानी ही चाहिए भाई, आपकी बॉडी को बहुत ज़्यादा आयरन मिलता है, ठीक है। So students, we should eat a balance diet. हमें हमेशा बैलेंस डाइट लेनी है ताकि सारे न्यूट्रिएंट्स हम अपनी बॉडी में भर लें, ठीक है, हमारी बॉडी हेल्दी रहे। That includes all types of food in the right amount, ठीक है। तो एक बैलेंस्ड डाइट यानी कि एक बैलेंस्ड फूड आइटम की प्लेट में, ठीक है, एक ऐसी प्लेट जहाँ पे पूरा बैलेंस्ड आइटम, अ, सारे बैलेंस्ड आइटम्स रखे हों, उसमें आपको सारे छोटे-छोटे अमाउंट्स में सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, मिनरल्स मिलेंगे, विटामिन्स मिलेंगे, राइट, है ना। एंड मॉर्निंग में आपको क्या खाना चाहिए? आपको मॉर्निंग में नट्स भी खाने चाहिए, जैसे आमंड्स हो गए, है ना। सो ये सोक करके आप खा सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद wash your hands with soap before and after meals. अब खाना खाने से पहले आपको हाथों को वॉश करना ही है, ठीक है, कि आपके हाथों में कोई भी जर्म्स ना रहे, वॉश करना है अच्छे से सोप एंड वाटर से। एंड खाना खाने के बाद भी आपको अपने हाथों को अच्छे से वॉश कर लेना है, ताकि भाई अगर आपके हाथ में कोई स्पाइस हो यानी कि कोई मिर्ची हो तो बिल्कुल भी आपके आईज़ में ना चली जाए, ऐसे हाथ आपको अपने फेस पे ना टच करने पड़े, सो आपको वॉश कर लेने चाहिए, ठीक है। कभी भी खाने को वेस्ट नहीं करना है, डोंट वेस्ट फूड, ठीक है। ये बात आप सबको पता है कि भाई खाना जो है उतना ही लेना चाहिए प्लेट में जितना आप खा पाएँ, है ना। फूड की वेस्टेज हमें अवॉइड करनी चाहिए, इससे हम एनिमल्स को या दूसरे लोगों की भी हम हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। अवॉइड टॉकिंग वाइल ईटिंग, खाते टाइम हमें बिल्कुल बातें नहीं करनी है, ठीक है। इससे हमारा जो खाना है वो अटक सकता है हमारे फूड पाइप में, बिल्कुल भी अच्छे से फिर हमें खांसी हो सकती है, कफिंग हो सकती है, है ना। तो अगर आप चाहते हैं कि जो आपका फूड है वो स्मूथली आपके पेट तक जाए तो बिल्कुल बातें नहीं करनी है। Chew your food properly before swallowing, मतलब कि आपके खाने, मतलब आप जब आप खाना खाते हैं, आपने चपाती आपने ऐसे बिल्कुल बाइट बनाई, ठीक है, आपने उस पर सब्जी ली एंड खाया, है ना, एंड वो डायरेक्ट आप बिना चबाए अंदर नहीं अपने स्टमक में जाने दे सकते हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स ऐसे बिग बिग बाइट्स आपको ऐसे स्वॉलो नहीं करनी है, हमेशा अपने खाने को च्यू करना है, है ना। ऐसे जल्दबाजी में खाना कभी नहीं खाना चाहिए, इससे बॉडी को हार्म पहुंच सकता है, ठीक है। आपकी बॉडी जल्दी बीमार पड़ सकती है एंड आपको इन्फेक्शन हो सकता है, राइट। सो आपको क्या करना है भाई, खाना आपको निगलने से पहले, स्वॉलो करने से पहले क्या करना है, अच्छे से खाने को चबाना है, च्यू करना है अपनी बाइट्स को अच्छे से, ठीक है। Avoid eating food that is not covered और प्रोटेक्टेड, यानी कि जो बाहर का आ, खाना होता है जो बिल्कुल भी बाहर कवर्ड नहीं होता है, स्ट्रीट्स पर आप देखते हैं ना, ठेलों पर बिकता है, है ना, कवर्ड नहीं होता है, उस पर भाई मक्खियाँ होती है, जर्म्स होती है, धूल मिट्टी होती है, है ना। सो ऐसा खाना नहीं खाना है भाई, हमेशा फ्रेश खाइए, हमेशा फ्रेश रहिए, है ना। बॉडी को बॉडी में जब आप कोई चीज़ डाल रहे हैं ना, ठीक है, सो आपकी बॉडी हमेशा हेल्दी रहे, सो आपको हमेशा फ्रेश एंड हेल्दी चीज़ें ही खानी चाहिए, ठीक है। आपका जो स्टमक है वो डस्टबिन तो है नहीं, है ना। हमारा जो स्टमक है क्या वो डस्टबिन है क्या कि कोई भी बाहर की रखी हुई चीज़ हम खा लें ऐसे ही जिस पर जर्म्स हो, इंसेक्ट्स हो, है ना। सो ऐसी चीज़ें हमें नहीं खानी, ऐसी चीज़ों से हमें बचना है, ठीक है। सो ऐसी चीज़ें ना डालें हम, इसलिए आप घर पर ही उसे कुक करवाइए मम्मा से, है ना। आप मम्मा की थोड़ी बहुत हेल्प कर सकते हैं किचन में, ठीक है। सो फ्रेश फूड आप खाइए, हमेशा हेल्दी रहिए, ठीक है। सो बाहर की हमें हमेशा कवर्ड चीज़ ही खानी है, ठीक है, अगर वो हमारी बॉडी के लिए हेल्दी है तो ही, ठीक है।
सो स्टूडेंट्स आपकी बॉडी प्रोटेक्टेड रहेगी। ओके, नेक्स्ट इज एक्सरसाइज. अब एक्सरसाइज करने से क्या होता है आप सबको पता है? ये देखिए, regular exercise keeps us fit and active. हम हमेशा फिट रहते हैं, एक्टिव रहते हैं, ठीक है। एक्सरसाइज में क्या-क्या चीज़ें आ जाएंगी? Walking, swimming, cycling, skating and all outdoor games are different forms of exercise, ठीक है। सो अगर आप खेलते हैं, ठीक है, जैसे बास्केटबॉल, फुटबॉल अपने फ्रेंड्स के साथ, तो ये भी एक्सरसाइज है। वॉक करना भी एक्सरसाइज है, स्विमिंग भी एक एक्सरसाइज है, साइकिल आप अगर चलाते हैं ना तो साइकिलिंग भी एक्सरसाइज है, स्केटिंग, ठीक है। तो आप में से लाइक आप स्टूडेंट्स कौन कौन सी एक्सरसाइज करते हैं रोज़ मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, है ना। आप में से कोई साइकिल चलाता होगा या फिर कोई स्केटिंग करता होगा, है ना। सो आप सब मुझे बताइए कि आप कौन सी एक्सरसाइज फॉलो करते हैं, ठीक है। सो हमें क्या करना है, हमें अगर बाहर बारिश होती है तो कुछ इंडोर गेम्स प्ले करने चाहिए, या फिर अगर बारिश नहीं है सो आप बाहर जाइए, अपने फ्रेंड्स के साथ खेलिए, आउटडोर गेम्स भी प्ले करिए, ठीक है, ताकि आपका माइंड भी एक्टिव रहे, आप फ्रेश फील करें, है ना। जब हम अपने फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, है ना। सो स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, आपको ऐसे ही गेम्स एंड एक्सरसाइज में पार्ट लेना है। Yoga and athletics are also popular forms of exercises. Some of the children watch television or play computer games for long hours. This makes them obese, lazy and inactive. चलिए, अब जो बैड हैबिट्स होती हैं, जैसे कि जो स्टूडेंट्स पड़े रहते हैं लाइक टेलीविज़न के सामने देर देर तक टेलीविज़न देखते रहते हैं, है ना, या मोबाइल चलाते रहते हैं, कंप्यूटर गेम्स खेलते रहते हैं, ठीक है। सो ये बच्चे क्या हो जाते हैं, बहुत जल्दी ओबेज, यानी कि उनमें मोटापा जल्दी आ जाता है, वो बहुत ज़्यादा लेज़ी होते हैं, है ना, क्योंकि भाई मोबाइल के सामने पड़े पड़े या टेलीविज़न के सामने पड़े पड़े वो लेज़ी हो जाते हैं, उनको एडिक्शन हो जाता है, है ना, टेलीविज़न बंद नहीं कर पाते, दूर नहीं जा पाते, ऐसा ही होता है ना। सो उनकी एक्टिवनेस ख़त्म हो जाती है और इनएक्टिव बन जाते हैं। अगर आपको इन सारी चीज़ों से बचना है सो भाई आप टेलीविज़न लिमिटेड टाइम के लिए ही देखिए। भाई अगर आप देख रहे हैं सो भाई 15-20 मिनट से आधा घंटा, ठीक है, मैक्सिमम। नेक्स्ट, आपको अपने फ्रेंड्स के साथ बाहर खेलना चाहिए, वॉक करनी चाहिए, साइकिलिंग करिए भाई साथ में, बातें करिए, मज़े करिए, फन करिए, है ना, क्योंकि फ्रेंड्स के साथ जब हम मिलते हैं तो कितना ज़्यादा हमें अच्छा लगता है, हम फ्रेश फील करते हैं, है ना, एंड ऐसा लगता है भाई सारी थकान ख़त्म हो गई, हम खुश रहते हैं, है ना, साथ में हंसते तो मज़ा आता है, राइट स्टूडेंट्स। सो ये सारी चीज़ों से हमें बचना है, ठीक है। सो यहाँ पर ही आप स्टूडेंट्स हमारी ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर फिनिश होती है। आई होप आप सबने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा है। एंड आप सब कल से क्या-क्या करने वाले हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। जैसे कि मैंने आप सबको डेली रूटीन तो ऑलरेडी बता ही दिया, ठीक है। सो आई होप आप सब वो डेली रूटीन फॉलो करने वाले हैं, ठीक है। अपने पेरेंट्स को बिल्कुल परेशान नहीं करना है, ऐसे ही डेली रूटीन फॉलो करिए ताकि आपके पेरेंट्स हमेशा आपसे खुश रहें, है ना, आपके टीचर्स भी आपकी तारीफ़ करें, Alright, so I hope आप सब फॉलो करने वाले, ठीक है। सो बुरी आदतों, बुरी आदतों से हमें बचना है एंड हमेशा गुड हैबिट्स फॉलो करनी है, राइट। चलिए, सो स्टूडेंट्स आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। एंड इसके बाद Magnet Brains को अच्छे से सब्सक्राइब कर लीजिए। Magnet Brains पर आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन मिलती है, साथ में English and Hindi medium courses दोनों ही अवेलेबल हैं, जैसे कि cbse बोर्ड के साथ अदर स्टेट बोर्ड्स भी हैं, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. Alright, Vedic maths and spoken English ये फुली ऑर्गेनाइज कोर्स है, क्रैश कोर्स आपको एग्जाम टाइम में पूरा प्रोवाइड करवाया जाता है। ये रहे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जैसे कि Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and क्या है भाई व्हाट्सएप, ठीक है। सो यहाँ पर भी जुड़ जाइए ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें Magnet Brains के साथ, ठीक है। ये रहा Magnet Brains का एप्लीकेशन एंड वेबसाइट, ठीक है। इसे भी अच्छे से चेक कर लीजिए क्योंकि कोई भी चीज़ मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सो E-Notes एंड ई बुक्स का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को अच्छे से चेक कर लीजिएगा, ठीक है। एंड आपको क्या करना है, हमेशा हेल्दी रहना है, हैप्पी रहना है, ठीक है, एंड किसी को परेशान नहीं करना है। Okay, bye bye, take care, keep learning.